आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Tata Power के शेयर के बारे में कि Tata Power के शेयर में आपको क्यों गिरावट देखने को मिली फ्राइडे के सेशन में और क्या ये जो गिरावट आई है ये क्या आपको काफ़ी बढ़िया मौका मिलता है इसमें एंट्री लेने का। तो दोस्तों आपको इस वीडियो में पूरा बताऊंगा, तो वीडियो आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। और दोस्तों अगर चैनल से आप नए जुड़े हो तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना मत भूलना। देखिए अगर Tata Power की बात करें तो Tata Power ने फ्राइडे के सेशन में गिरावट दिखाई है। 107.35 पे क्लोजिंग दी है। वन रुपीज़ नाइन्टी फाइव पैसा शेयर गिरा है। 1.78% आपको शेयर में डाउनफॉल देखने को मिला है। तो दोस्तों देखिए Tata Power में जो मेनली गिरावट आई वो तो देखिए बिल्कुल सीधा सीधा एक कारण है, वो है मार्केट का प्रेशर। जो मार्केट में आपको गिरावट बनती हुई देखने को मिली उसके कारण यहाँ पे भी देखिए प्रेशर बिल्ड हुआ है। और शेयर ने देखिए फ्राइडे को एक इंटरेस्टिंग चार्ट पैटर्न बनाया है और वो पैटर्न से पता चल रहा है कि शेयर ने अब एक अपना इंपॉर्टेंट सपोर्ट बना लिया है। आप देखेंगे तो यहाँ पे शेयर पहले एक सौ सात रुपये के नीचे जाने की पूरी कोशिश नहीं कर रहा था और यहाँ से देखिए एक बार रिटर्न होके फिर ऊपर भी गया, बट उसके बाद फिर से देखिए जब मार्केट में प्रेशर थोड़ा बढ़ता गया तो वो उसने वो तोड़ा, फिर उसके बीच में कंसोलिडेट किया एंड then उसके बाद ये लेवल को भी तोड़ा और एग्जैक्टली कहाँ गया, वो गया था एक सौ चार रुपये तक, ठीक है। वन ज़ीरो फोर रुपीज़ का ये इंट्राडे लो बनाता है, लेकिन जिस लेवल से ये जाता है उससे एक शानदार रिकवरी दिखाता है। और शेयर देखिए वापस ऊपर आने की पूरी कोशिश की और देखिए काफ़ी बढ़िया एक सौ चार रुपये से देखिए ऊपर आया एक सौ सात रुपये साठ पैसे। तो डेफिनेटली देखिए शेयर ने काफ़ी बढ़िया रिकवरी दिखाई फ्रॉम इट्स लोस एंड ये सबसे बढ़िया है संकेत कि शेयर मैंने अपना एक एक सौ चार रुपये का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना लिया है। एंड ये सपोर्ट दोस्तों अब शेयर को मदद करेगा ऊपर जाने में। एक सौ चार रुपये का एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट बन चुका है। एक सौ दस रुपये के ऊपर निकलता है तो बढ़िया तेज़ी बनेगी, निकल चुका था बट देखिए वहाँ पे सस्टेन नहीं हुआ। तो अगला हफ्ता बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि देखिए Tata Power एक ऐसा शेयर है जो बहुत बढ़िया कमाल कर सकता है और मुझे लगता है कि बेस्ट पावर स्टॉक अगर कोई होगा तो अभी Tata Power है। एंड जिस प्रकार का देखिए कंपनी बिजनेस कर रही है और जो शेयर में जो तेज़ी देखने को मिल रही है वो एक क्लियर साइन है कि देखिए यहाँ से और भी आगे बढ़ने का ये पूरी कोशिश करेगा। और Tata Power के अंदर जितने जल्दी आप बाइंग लेते हैं उतना ही दोस्तों बढ़िया होगा, because Tata Power is a good stock and it now a lower prices, तो इन लेवल्स पे डेफिनेटली एक लेना का बनता है। अब देखिए इसके रिटर्न सबसे इंपॉर्टेंट होता है। आप देखेंगे पिछले पाँच साल में ये शेयर आपको बढ़ता हुआ देखने को मिला था करीबन 81%। खास नहीं है, पाँच साल में 81% बहुत कम है, ये ठीक है। बट पिछले छः महीने के अंदर ये शेयर दोस्तों जो तेज़ी से बढ़ा करीबन 89%, वो दोस्तों बहुत ही ज़्यादा शानदार था। और पिछले तीन महीने के अंदर तो दोस्तों इसने जो तेज़ी दिखाई है करीबन 47% की, तो वो तो दोस्तों बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, because Tata Power ने अपने सारे क्रूशियल सपोर्ट रेजिस्टेंस उन सबको रिस्पेक्ट कर करके तोड़ा और यहाँ से भागा है। पिछले एक महीने के अंदर 25% रिटर्न्स, तो ये पूरा कह सकते हैं कि ट्वेंटी नाइन ट्वेंटी ट्वेंटी से लगाकर ट्वेंटी ट्वेंटी वन जो अभी चल रहा है करंट Tata Power के लिए बेस्ट ईयर साबित हुआ है। और यहाँ से कम से कम Tata Power मुझे लगता है कि इन लेवल से एक सौ पचास रुपये का परफेक्ट कैंडिडेट है और यहाँ पे कोई भी डिप मिलती है तो आपको जस्ट एंट्री लेने का सोचना चाहिए, because Tata Power ने आपको सारे सपोर्ट्स को रिस्पेक्ट दिया है। जो आपको समझ में आना चाहिए कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस एक बहुत ही क्रूशियल पार्ट होते हैं हर शेयर के, और शेयर ने वो का वो ही किया है। देखिए पहले यहाँ पे जहाँ पे कंसोलिडेट होता था तो पचास रुपये के लेवल, पचास से पचपन रुपये के लेवल पे काफ़ी बड़ा कंसोलिडेशन देखने को मिला, लेकिन देखिए जैसे ही वो ब्रेक हुआ उसके बाद आप देखते तो क्या बड़ी शानदार तेज़ी दिखाई और हंड्रेड रुपीज़ का लेवल भी इसने बहुत आसानी से क्रॉस कर लिया। तो ये कह सकते हैं कि Tata Power अपनी स्ट्रेंथ शो कर रहा है और इन लेवल पे भी Tata Power को अगर एक्यूमुलेट करते हैं आप तब भी कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। इन लेवल से भी मुझे लगता है कि Tata Power बहुत ही बढ़िया आपको शेयर बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा और कम से कम एक सौ पचास रुपये के लक्ष्य के लिए आपको खरीदना चाहिए। अब दोस्तों बात कर लेते हैं शेयर के टेक्निकल्स के ऊपर। तो देखिए अगर हम टेक्निकल्स में देखते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है जानना बाइंग और सेलिंग। तो आप देखेंगे आखिरी मिनटों में, तो आखिरी मिनटों में आपको भी देखिए नजर आएगा कि शेयर में अभी भी आपको एक न्यूट्रल रहने की सलाह दी जा रही है, एट सेल नाइन बाय। देखिए सेलिंग प्रेशर डेफिनेटली अभी आता हुआ देखने को मिल रहा है, एट सेल नाइन बाय, तो कोई ज़्यादा आपको बाइंग देखने को मिल नहीं रही है, पर यहाँ पे सेलिंग और बाइंग बराबर, तो इतने कोई खास डरने की बात दिखती भी नहीं है। ऑसिलेटर्स भी न्यूट्रल है, पर यहाँ पे सेलिंग प्रेशर ज़्यादा है और बाइंग कम है। और मूविंग एवरेजेस की बात करें तो वो बिल आपको बाय रिकमेंड कर रहे हैं with five sell nine buy, तो यहाँ पे ऐसा कोई डरने की बात दिखती नहीं है ज़्यादा। अब रेजिस्टेंस और स्टॉप लॉस की बात कर लेते हैं। देखिए रेजिस्टेंस क्या दे रखे हैं यहाँ पे, ये देख लेते हैं, one one four point five eight, one one nine point nine two and one three one point one seven. तो मोस्ट इंपॉर्टेंट आप समझ लीजिए कि एक सौ दस रुपये के ऊपर इसको टिकना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला हफ्ता इसके लिए इंपॉर्टेंट क्यों होने वाला है कि एक सौ दस रुपये के ऊपर अगर ये सस्टेन रहता है तो फिर देखिए वन ट्वेंटी से वन थर्टी इमीडिएट आपको देखने को मिल सकते हैं इस महीने के अंदर ही टारगेट। बट अगर वन वन टेन को ये लेवल तोड़ता है और वन जीरो फोर जो इसने एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट बनाया है नीचे, देखिए यहाँ पर जो फर्स्ट टॉप सपोर्ट दे रखा है one zero three point three थी जो बिल्कुल पास है वन जीरो फोर के, तो ये देखिए वन जीरो फोर इसका एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट बन चुका है। जब तक इस लेवल को नहीं तोड़ेगा तब तक आपको कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। तो देखिए क्या करना है आपको, बाय करना है यहाँ पे सीएमपी पे टारगेट रखने हैं। देखिए इन लेवल से मुझे लगता है कि देखिए जो अचीव हो सकते हैं ईजीली वो होंगे दोस्तों यहाँ से 120 तक के, और यहाँ पे जो आपको support maintain, stop loss maintain करना है वो करना है 104 का। और दोस्तों इस स्ट्रेटेजी से सब चलिए। और Tata Power एक ऐसा स्टॉक है जिसको अभी लोअर लेवल्स पे मिलता है तो पोर्टफोलियो में बना के रखें। यह शेयर मुझे लगता है कि बहुत ही बड़ा साबित हो सकता है और इस साल का बहुत ही बढ़िया स्टॉक से में से देखिए मुझे लगता है कि प्रोबेबली ये साबित होगा भी, तो बिल्कुल बने रहेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो को शेयर भी करिएगा। Thank you friends watching this video.